राम मंदिर का जहां तक प्रश्ण है पिछले चुनावी घोशना पत्र में भी हम लोगों ने जो संकल्प किया था उची संकल्प को हम दोहराते हैं सभी संभावनाओं को तलास करेंगे और हमारा यह प्रयत्न होगा कि जल्दी से जल्दी स्वहार्द फून वातारण में राम पब्यराम मंदिर का निर्माण हो जाए मैं यहां पर मैं यहां पर जो इस देश का सबसे बड़ा प्रडूशर और सबसे बड़ा कंजूमर है फॉर्मर उसके बारे में कहना शाओंगा हमारे प्रधान मंत्री जी ने सासन की बागदोर समालते ही कहा था कि हम 2022 आते आते किसा प्रधानों की आमदनी दो गुना करेंगे यह हम फिर से अपने उसी संकल को दोरा रहे हैं और उस दिशा में हम पांच वर्सों में तेजी से आगे बढ़े हैं कोशना इस तंकल पत्र में यह भी कहा है कि एक लाख तक का जो क्रेडिट कार्ड पर लोन मिलता है एक लाख तक का क्रेडिट कार्ड पर जो लोन मिलता है उस पर पांच वर्सों के लिए रेट आफ इंट्रेस्ट जीरो परचंट होगा सुन नफीश लिवर ब्याजदर पर एक लाख ताव कर जिनेंगे ग्रामीड शेत्रों का विकास हमारी अधारना है कि जब तक इस देश के किसानों का विकास नहीं होगा जब तक इस देश के गाउं का विकास नहीं होगा तब तक सच मुछ हमारे देश के विकास का जो स्वपन है वत्ताकार नहीं हो पाएगा इसी दिये, दिन्धिक्षा शक्त का परिचे देते हुए, हम लोगों ने फैसला किया है कि, मारे प्रधान मंत्री जी ने, अद्यक जी ने, पच्छिस लाग करोड तक का ग्रामीड शेतर के विकास पर पांच वर्सों में खर्च करेंगे, पच्छिस लाग करोड अभी हाल में एक किसान सम्मान निधी योजना आधनी प्रधान मंत्री जी के द्वारा लांज की गई थी, यानि एक इनकम सपोर्ड था इस देश के किसानों के लिए, छे हजार रुप्या प्रतिवर्स, जिनके पास दो हेक्टेर से कम की जमीन है, उनको दिया जाएगा, पहली किस्त जा संकल पत्र को तयार करने के लिए बैठे थे, तो इनके उन्हों ने ये कहा प्रधान मंत्री जी ने की, मुझे कुछ अजीवो गरीब लगता है, कि हम कोई भी लाव या दी देना है तक यबल कुछी लोगों तक हम क्यों सिमित रखना चाहते हैं, दो हेक्टेर तक काही किसा नहीं, बलकि जो भी किसान होगा, उस सभी किसानों को हम यह इनकम सपोर्ट 6,000 रुपे का देंगे, यह जो है, उन्होंने कहा, और उसको हम लोगों ने अपने संकल पत्र में सामिल किया है, सभी किसानों को यह किसान सम्मान निदी का लाव मिलेगा, बड़ी बात, यह भी ह हम लोगों ने फैसला किया है, आजाद भारत के इतिहास में साथ किसी ने सोचा नहीं होगा, किसमाल और मार्जिनल फॉर्मर्स, छोटे और सिमान किसानों को पैंसन की सुबिधाबी देंगे, साथ वरस के बाद, पैंसन की सुबिधाबी देंगे, राश्री ब्यापारी आय इनकी चिंता करने वाला अभी तक कोई आयोग नहीं मना, तो इस संकल्प पत्र में हम लोगों ने यह संकल्प लिया है, कि हम राश्री ब्यापार आयोग बनाएंगे, और राश्री ब्यापार आयोग जो बनाएंगे, इनैक्टिव यह आयोग नहीं होगा, बैलकि भेरी यह भी संकल्प पत्र में कहा है, कि हम देश के छोटे दुकानदारों को भी पैंसन की सुविदा साथ वर्स के बाद मुहिया कराएंगे, समावेशी विकास, इनक्लोसिव ग्रोथ इस देश का होना चाहिए, यह हम सब की चाहत है, समाज के सभी वर्ग, चाहे यस्ती हों, च संकल्प पत्र में लिया है, और मैं आपसे डिवेदन करूँगा, कि आप जो हमारा संकल्प पत्र है, उसके डिटेल में, उसके विस्तार में जाएंगे, तो सारी चीज़ें आपको वहां पर मिल जाएंगे, एक संकट, और संकट ही नहीं, बलकि मैं इसे देश की देख शु इम्बैलेंस है, उसको हम समाप्त करके ही दम लेंगे, और मैं प्रधान मंतरी जी को विशेत रूप से बढ़ाई देना चाहता हूँ, जब से आपने प्रधान मंतरी के जम्मेदारी तौपी है, बराबर आपने इसकी चर्चा की है, और श्यत्री असंतुलंग को कम करने के दिए धीरे धीरे उसे पूरे समाप्त करने के लिए आपने कई प्रभावी कर्म भी उठाए हैं, एक और आपको याद दिलाना चाहता हूँ, प्रधान मंतरी जी ने यह भी कहा था, चुनाओ को लेकर इस देश को बहुत बड़े खर्च का वहन करना पड़ता है, बहुत ब प्रधान मंतरी होगा, स्वभावी करूप से उसके मन के अंदर यह भाव पैदा होगा, तो प्रधान मंतरी जी ने उसी समय कहा, देश की जनता का आवाहन किया था, इस पर बहस होनी चाहिए, कि देश में सारे चुनाओ साथ हों, हर महीने चुनाओ नहीं होनी चाहिए, तो कोई बहुत लंबी चोड़ी बात करने की आवश्यक्ता नहीं है, यह सभी सभी कार करते हैं, यहां पर हमने बहुत सारे structural और procedural reforms किये हैं, वहीं पर system में भी काफी changes लाए हैं, उदाहन तो हमारे पास कई हैं, लेकिन मैं एक का उदाहन देना चाहता हूँ, direct benefit transfer system, direct benefit transfer system से जो सहायता, चाहे वो widow pension हो, old age pension हो, चाहे वो कोई subsidy हो, यह पहले middle man के मार्धम से जो लोगों के द्वारा पहुँचती थी, अब वो direct benefit transfer system के मार्धम से पहुँचना प्रारम्ब हुई है, जिसका परणाम यह हुआ है कि हम लोगों ने एक लाख दस हजार करूर उल्पे की बच्चत की है, system में change लाने का यह लाब होता है, procedures में change लाने का इतना बड़ा यह लाब होता है, मारे केंद्र राज्य सरकारों के संबंद बहुती बहतर हों, प्रगाड हों, हम उसको और अधिक मजबूत करने के लिए जो भी आवश्यकों का कदम उठाएंगे, मैं मित्रों यहां बहुती संचेप में का और चर्चा करना चाहता हूँ, कि हमारे प्रधानवंत्री जी ने अपनी प्रगाड़ताद हो रही है, बार बार, कि 2022 तक हम नए भारत का निर्मान करेंगे, जब आजादी के 75 वरस पूरे होंगे, तो उसको पूरा करने के लिए हम क्या क्या करने वाले हैं, तो ऐसे हमने लगबग 75 स्टेप्स, 75 कदम तेंग किये, मैं उनमें से सारे पॉइंट्स की चर्चात नहीं करूँगा, लेकिन खुछ सैलियन पॉइंट्स, कि 2022 तक किसानों की आई को दो गुना करेंगे, और साथ बरस की आयू की उपरां सामाजिक सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए, छोटे और सिवान किसाने होट पेंसन योजना, इसकी मैंने चर्चा कर दिये हैं, प्रदान मंत्री किसी सिशाई योजना के अंदर कर सभी सिशाई परियोजनाएं पूरी करने की दिशा में काम करेंगे, क्योंकि 20 साल, 25 साल, 30 साल से एरिगेसं के बहुत तारे प्रजेक्ट जो हैं लंबित पड़े हुए हैं, उन्हें पूरा करेंगे, और मूल धन के सामानने परभुकतान की सर्द पर सुन्य प्रतिशत ब्याजदर पर एक से पांच वर्स के लिए एक लाक रुपे तक की का हम क्रिसी रण देंगे, इसकी भी चर्चा की है मैंने, और लेंड रिकार्ड का डिजिटाइजेशन करेंगे, उसका जो है हम डिजिटी करन करेंगे, युआ के लिए और शिक्षा के चर्चर में, कई कदम हैं, लेकिन दो की मैं यहां चर्चा करना चाहूंगा, उतकृष्ट प्रबंधन संस्थाओं में सीटों की संख्या बढ़ एक्सलेंट इंजिनिंग कॉलेजेज, जो संस्थाओं हैं, इंजिनिंग की, उन में भी हम बढ़ाएंगे, और इतना है नहीं है, लाव से जुड़े जिटने भी इंस्यूट्स हैं, लाव कॉलेजेज हैं, उनमें भी सीटों को पढ़ाने की दिशा में हम कदम उठाएंगे बुनियारी धाचा, बने एक इंफ्रास्ट्रक्शर, डवलप्मेंट के लिए, प्रते एक परिवार के लिए पक्का मकान, जिसको कि अध्यक जी ने भी कहा है, अधिक से अधिक ग्रामीन परिवारों के लिए, यल्पीजी गैस सिलिंडर, लेकन अध्यक जी ने कहा है, कि हम सभी गरीब परिवारों के लिए, ल्पीजी गैस सिलिंडर मुहया कराएंगे, तो हम इस लक्ष को हासिल करके ही दमलेंगे, सभी घरों का 100% बिद्दुती करना, पावर इन एवरी विलेज, पावर फार आल, यही लक्ष रखकर हमारी यह सरकार मोरी जी के नितृत में काम क किया है, सभी घरों में स्वक्ष पे जल की उपलब्दता, यह भी हम करेंगे, सभी घरों में स्वक्ष जल पीने के लिए मिले, पीने का पानी मिलना शरी, नेशनल हाईवेज, नेशनल हाईवेज का काम बहुत अच्छा हुआ है, नेशनल हाईवेज की लंबाई है, जितनी उसको हम दो गुना करेंगे, जस्ट डबूल करेंगे, हम इस लक्ष के साथ अपने कदम आगे बढ़ाएंगे और सहरों और गाओं में ODF प्लस और ODF 2 प्लस दर्जा प्राप्त करने के लिए स्वक्ष भारत मिशन के अंतरगत 100% कचरा संग्रह सुनिश्चित करेंगे, वेस्ट मेरेजमेंट, 175 गीगावार्ट रेनिवेबल एनरजी नवी करणी उर्जा शम्ता के लक्ष को हम प्राप्त करेंगे रेलेवे के द्रिश्चिशे, 2020 तक सभी जितने भी रेल पटरियां हैं, कोशिश यही होगी कि लगबग अधिकांत रेल पटरियों का ब्राड गेज में परिवर्तन हो जाए 2020 तक यह भी हम लोग की कोशिश होगी कि सभी रेल पटरियों का इलप्रिश्टिकिशन विद्धिट्वी करन वो पूरा हो जाए हेल्थ की द्रिश्चिशे, आयुस्वान भारत के अंतरगत 1.5 लैक हेल्थ और वेलनेस सेंटर को ले जाएंगे यह तिल्व काम चल ला है, 75 नए मेडिकल कॉलेजे और पोस्ट ग्रेड़ुएट मेडिकल कॉलेजे की भी अस्ठाफना की जाएगे और गरीबों के लिए उनके डरवाजे पर ही गुड़मत्ता पूर्ण प्राथमिक चिकित्सा सेवा सुनिश्चित करने के उद्देश से सभी स्वास्ट यम वेलनेस के अंदरों पर टेली मीडिशन यम डाइगनोस्टिक लैबरेटरी उपलब्द कराने का भी हम लोगों ने लक्ष सामने रखा है ट्रेंड डॉक्टर और जनसंख्या के अनुपाद आज बहुत अदिखे डॉक्टर से संख्या हमारे कम है पूरी कोशिश हम लोगों की होगी टेंड डॉक्टर और जनसंख्या के बीच का रिशियो कम से कम 1 is to 1400 एक अनुपाद 1400 हो जाए यह हमारी यह पूरी कोशिश होगी पोशन अभियान के अंतरगत को पोशन का अस्तर घटाने के लिए और को पोशन में कमी का दर तेज करने का भी लक्षम लोगों ने इंदरधादित किया है एकोनामी अर्थ व्योस था इसका जहां तक प्रस्ण है यह बताने की आवश्चक नहीं है सारा देश अब इसमें परचित है इस आप डूइंग बिजनेस रैंकिंग में भारत की रैंक और भी बेहतर बनादे का काम करेंगे और भी बेहतर अभी मैं बोल नहीं रहा हूं कि टाप 20 में रहेंगे कहा रहेंगे लेकिन यह हमारा लक्ष है अभी तक निर्याद एक्सपोर्ट उसको दो गुना करने के दिशा में हमारा यह अब प्रयत्न होगा और सूख्ष हमद्यम और लगू उद्योगों के लिए एक खिड़की एनुपालना यह विवाद समाधान प्रणाली तैयार करने के दिशा में काम करेंगे यह हम पूरी तरह से सुनिश्चित करेंगे इस तिर्कर प्रणाली सुनिश्चित करने की दिशा में भी कारेंगे गुड गवर्नेंस के दिश्चिशे प्रतेक व्यक्ति को पाँच किलो मीटर के भीटर बैंकिंग सेवा उपलब्द हो इसे हम इंश्योर करेंगे अदालतों का भी डिजिटाइजेशन का सिलसिला चल ला है हम इसको डिजिटाइज भी करने की कोशिश करेंगे और इसे माडरराइज भी करने की कोशिश करेंगे डिजिटल ट्रांजेक्शन डिजिटल लेन देन को भी हम बढ़ावा देंगे और जहां तक सरकारी प्रक्रियाओं का प्रस्न है उसे पूरी तरह से डिजिटल बनाएंगे Inclusive Growth सभी बच्चों का ठीका करना इस काम को हुआ है और सभी सरकारी इमारतों को सुगम बनाने का भी प्रयास करेंगे हर आदिवासी स्वतंता सेनानी हम 6 आदिवासी स्वतंता सेनानी संगरहालों के निर्मान का कार्य हम पूर्ण करेंगे आदिवासीों के लिए जो उनके स्वतंता सेनानी है पंच तिर्थ सरकिट का विकास पूर्रा करने की दिशा में हम काम करेंगे जैन समाज चोटे दुकांदारों को प्रधान मंत्री समयोगी मांधन योजना में समलित करेंगे और सभी असंगटित मजदूरों के लिए ब्यापक, सामाजी, सुरक्षा, कभरेज के साथ बीमा, पेंसन, आदी यह सब सुनिश्चित करेंगे महिलाओं के लिए महिला कारेवल भागीदारी दर बढ़ानी की दिशा में काम करेंगे वैसे हमारे हाँ बहिलाओं का पार्टीशिपिशन अन्य सर्विसेस की बाद शोड़ दीए हमारी फोर्सेस में भी बढ़ा है, काफी बढ़ा है तो यह और अधिक आगे बढ़ाएंगे तीन तलाग के विरुद्ध कानून बनाकर मुस्लिम बहिलाओं के लिए हम न्याय सुनिश्चित करेंगे सांस्कृतिक धरोहर 2022 तक सक्षगंगा का लक्षयम पराप्त करेंगे स्वदेश दर्सन, प्रसाद और हिर्दय योजना के अंतरगत सभी परियोजनाओं को के कारे को सिगरता से पूरा करेंगे सभी राफ्ति संग्रहालियों के संग्रहों का डिजिटाइजेशन करेंगे मित्रो यह सब जो प्रमुक हमारे विजन डाकुमेंट के बिंदु थे, पॉइंट्स थे उस ओर मैंने आप सब का ध्याना करशित किया है और मैं पुनह इस बात को दोहराना चाहता हूँ कि हमारी सरकार का जहां तक प्रशन है दरंद भाई मोडी के नितृत में जैसा मैंने पहले कहा जन सामाने का भरोशा और भी स्वास बढ़ा है इसलिए हम जो कहा है हमने उसे हम करके ही दम लेंगे इसी संकल्प के पात हम आया है संकल्प पत्र बेश वासियों के समग से प्रस्तुत कर रहे हैं आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद